नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel jenny education पे। मैं हूं आपका होस्ट प्रजापति विकास फार्मासिस्ट। आज इस वीडियो में जानेंगे दोस्तों खांसी की best syrup के बारे में। जब भी लोगों को खांसी होती है तो वो खांसी का सिरप का इस्तेमाल करते हैं, लेकिन उनको आराम नहीं मिलता है। आज इस वीडियो में जानेंगे ऐसी सिरप के बारे में जिसका इस्तेमाल करते ही खांसी ठीक हो जाती है। कई सारे लोगों को खांसी होती रहती है, सिरप का इस्तेमाल भी करते हैं, लेकिन उनकी ठीक नहीं होती है। तो ऐसी best syrup के बारे में जानेंगे जिसका उपयोग करते ही खांसी ठीक हो जाती है। जिस दिन उपयोग करते हैं उसी दिन से उनको आराम मिलने लग जाता है। अब खांसी भी अलग अलग प्रकार की होती है, चाहे वो सूखी खांसी हो, गीली खांसी हो, लेकिन लोगों को पता नहीं होता कि गीली खांसी में कौन सी सिरप उपयोग करते हैं, सूखी खांसी में कौन सी सिरप उपयोग करते हैं। तो इस वीडियो में हम कंप्लीट जानेंगे सूखी खांसी और गीली खांसी दोनों के इलाज में कौन कौन सी सिरप यूज़ की जा सकती है। कई बार लोग क्या करते हैं, जिनको खांसी होने लगती है तो वो डॉक्टर के पास नहीं जाते हैं, डायरेक्टली वो मेडिकल स्टोर से दवाई ले लेते हैं और मेडिकल वाले भी उनको ब्रांडेड या जेनरिक दवाई दोनों दे सकते हैं, लेकिन उनको सूखी खांसी या गीली खांसी से कोई मतलब नहीं होता है और लोग उसका उपयोग करते हैं, फिर भी उनको खांसी से राहत नहीं मिलती है, इलाज उनका नहीं हो पाता है। तो आज इस वीडियो में ऐसी दो सिरप के बारे में हम जानेंगे जिसका उपयोग करने के बाद में गीली खांसी भी ठीक हो जाएगी और सूखी खांसी भी ठीक हो जाएगी, जिनका नाम है जेडेक्स सिरप और दूसरी है ब्रो जेडेक्स सिरप। दोनों सिरप के बारे में हम जानेंगे कौन से सिरप का उपयोग सूखी खांसी में होता है और कौन से सिरप का उपयोग गीली खांसी में होता है। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले दोस्तों आप सभी से मैं रिक्वेस्ट करूंगा, चैनल पर आप नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर अपना प्यार जरूर दिखाएगा। ऐसे ही नई नई वीडियोस आपको इस चैनल पर मिलती रहेगी। चलिए बात करते हैं एक एक सिरप के बारे में हम बात करेंगे। सबसे पहले बात करने वाले हैं जेडेक्स सिरप के बारे में। जेडेक्स सिरप इसका ब्रांड नेम है और इसका जो कंपनी है जो ब्रांडेड मेडिसिन है, क्योंकि ये डॉक्टर रेड्डी की ब्रांडेड मेडिसिन है। और अगर इसके कॉम्पोजिशन की बात करें, क्या कॉम्पोजिशन इसमें होता है, तो इसके अंदर डेक्स्ट्रोमेथोर्फान और क्लोरफेनरामिन मेलेट होता है इसके अंदर। जो जब भी आप सिरप लेते हो तो उसके अंदर ये एक्टिव इंग्रेडिएंट आपको चेक करना है कि इसके अंदर डेक्स्ट्रोमेथोर्फान है और क्लोरफेनरामिन है। बात करते हैं इसके यूजेस के बारे में, कैसे कब इसका यूज़ होता है, कौन सी खांसी को ये ठीक करती है। तो इसका उपयोग सूखी खांसी के लिए होता है। जब भी आपको सूखी खांसी होती है जिसमें बलगम नहीं आता है तो उस दौरान ये सिरप यूज़ की जा सकती है। और साथ में छोटी मोटी जो एलर्जी होती है, जैसे कि नाक से पानी आना, आँख से पानी आना, छोटी मोटी जो भी एलर्जी होती है वो भी ठीक हो जाती है। बात करते हैं इसको लेने के तरीके के बारे में, किस तरीके से और कैसे इसको लेना होता है। तो इसको तीन टाइम ले सकते हैं, एक बार सुबह, दिन में और शाम को। अगर नॉर्मल खांसी हो रही है तो आपको सुबह शाम लेना है, ज़्यादा खांसी हो रही है तो आप इसको तीन टाइम ले सकते हैं और इसको खाना खाने से पहले और खाना खाने के बाद में दोनों टाइम इसको लिया जा सकता है। अब इसके साइड इफेक्ट की बात करते हैं, भाई अगर इसके उपयोग जान लिया तो कुछ ना कुछ साइड इफेक्ट तो होंगे ही। साइड इफेक्ट की बात करें तो इसकी वजह से देखिए स्लीपीनेस हो सकता है, नींद आने जैसी कंडीशन हो सकती है और इसी के साथ में आपका जो स्टमक है वो अपसेट रह सकता है। अब दूसरी सिरप के बारे में बात करें, दूसरी सिरप कौन सी है जिसका नाम है ब्रो जेडेक्स सिरप और ये भी एक ब्रांडेड मेडिसिन है। ब्रो जेडेक्स इसका ब्रांड नेम और ये डॉक्टर रेड्डी की ब्रांडेड मेडिसिन है। इसके अंदर एक्टिव इंग्रेडिएंट की बात करें भाई, कॉम्पोजिशन क्या होता है इसके अंदर, तो इसके अंदर ब्रोमहेक्सिन होता है, टर्ब्यूटालिन होता है और गुआइफेनेसिन होता है। तीनों जो दवाइयाँ होती है वो कॉम्बिनेशन में होती है। इसका उपयोग गीली खांसी के लिए होता है। जब आपको बलगम वाली खांसी होती है जिसमें कफ आने लगता है, बलगम आने लगता है, तो उस खांसी के लिए इस सिरप का उपयोग किया जाता है।
और इसी के साथ में अगर छोटी मोटी एलर्जी हो रही है तो उस एलर्जी को ठीक करने के लिए भी ये सिरप दी जा सकती है। और क्या होता है, जब भी आप सांस लेते हो, सांस लेने में दिक्कत होती है क्योंकि बलगम की वजह से फेफड़े जो है या जो एयरवे होते हैं वो ब्लॉक हो जाते हैं, तो उसकी वजह से सांस लेने में दिक्कत होती है। तो उसके लिए भी ये जो सिरप है काम आती है, सांस लेने में राहत दिलाती है। तो इस प्रकार से ये गीली खांसी के इलाज में काम आती है। अब बात करते हैं इसके साइड इफेक्ट के बारे में, भाई क्या साइड इफेक्ट हो सकते हैं। तो उसकी वजह से देखिए डिजीनेस फील हो सकता है, इसी के साथ में नोजिया वॉमिटिंग हो सकती है, रैश हो सकता है, पल्पिटेशन हो सकता है, पसीना आने लग सकता है और हार्ट रेट जो है वो इंक्रीज हो सकती है। और जिन लोगों की हार्ट रेट अगर इंक्रीज हो रही है, ज़्यादा देर तक साइड इफेक्ट देखने को मिलते हैं, तो आपको तुरंत डॉक्टर से सलाह लेनी है और मेडिसिन को डिसकंटिन्यू करना है। इसी के साथ में डायरिया भी हो सकता है। तो ये कुछ कॉमन साइड इफेक्ट है। अब बात करते हैं इसके लेने के तरीके के बारे में, किस तरीके से इसको लेना है और कैसे लेना है। तो इसको सुबह शाम पीना होता है और ये खाना खाने से पहले और खाना खाने के बाद में दोनों टाइम पी सकते हैं। और अगर जिनको खांसी ज़्यादा हो रही है, गीली खांसी ज़्यादा हो रही है, तो वो तीन टाइम ले सकते हैं, सुबह, दिन में और शाम को तीन टाइम इसका उपयोग किया जा सकता है। तो इस प्रकार से गीली खांसी और सूखी खांसी में जो सिरप यूज़ हो रही है उसके बारे में हमने बात की है। I hope video आपके लिए हेल्पफुल होगा। चैनल पर आप नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर अपना प्यार जरूर दिखाएगा। ऐसी ही नई नई वीडियोस आपको इस चैनल पर मिलती रहेगी। तो मिलते हैं एक नई वीडियो में। धन्यवाद।